हेलो दोस्तों, मैं Rakesh MEP trainer consultant. तो आज डिस्कस करेंगे कि कैसे Rectangle हम ड्रॉ करेंगे AutoCAD में। जैसे पहले की तरह हम दो ही स्टेप करेंगे, फर्स्ट मैनुअली और सेकंड कमांड यूज करके, ठीक है। फर्स्ट मैनुअली मैं बोलता हूँ, होम टैब के अंदर जाके होम टैब के अंदर जाके ये Rectangle जो सिंबल है उसको क्लिक कीजिए, ठीक है। उसमें दो पॉइंट देना है, ठीक है। फर्स्ट कॉर्नर, दो कॉर्नर देना है, एक इस साइड कॉर्नर और एक इस साइड का कॉर्नर। क्लिक कर दिए तो हो गया, ठीक है। सेम चीज इधर भी लिखा है, फॉलो कीजिए। फर्स्ट कॉर्नर, और आपको कहीं पे थिकनेस देना है, विड्थ देना है, कुछ भी देना है, आप अकॉर्डिंगली आप उसको सिलेक्ट कर सकोगे, राइट। नेक्स्ट अभी मैं कमांड यूज करूंगा। उस कमांड है क्या है, रेक्टेंगुलर के लिए R E C, R E C rectangular, enter, first point, अगर सेकंड पॉइंट, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं कोई कमांड रिपीट करना है तो मैं स्पेस बार नहीं तो एंटर, दोनों दबाने से वो सेम आ जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट लेके सेकंड पॉइंट में मैं जाके अगर कुछ डायमेंशन देना है मुझे, ठीक है, तो ये मुझे ये कुछ डायमेंशन चाहिए और ये कुछ डायमेंशन चाहिए, तो वही हिसाब से हम डायमेंशन दे सकते हैं। डायमेंशन कैसे देंगे, फॉर एग्जांपल एक टेन मीटर का हो गया, ठीक है, और एक है विड्थ कितना है फाइव मीटर का, तो वही हिसाब से इधर दिखेगा, राइट। ये आपका Rectangle हो गया, जो हमने डायमेंशन दिया है वही डायमेंशन इधर आएगा। ये टेन मीटर, राइट, और ये फाइव मीटर का, ठीक है। सो Rectangle कैसे बनाना है आपको क्लियरली पता हो गया होगा कि कैसे Rectangle बनाना है, कैसे अगर डायमेंशन चाहिए डायमेंशन के हिसाब से कैसे देना है। स्टेप बाय स्टेप आपको प्रैक्टिस करना है, इसको चार पांच बार दस बार प्रैक्टिस करो तब इजीली, बहुत इजीली आपको याद रह जाएगा इसको। AutoCAD is all about practice. आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, इसका स्पीड बढ़ेगा, आपका एक्यूरेसी बढ़ेगा, सब कुछ बढ़ेगा, राइट। आप बहुत कम टाइम में आप ड्राइंग, मॉडलिंग वगैरह, ड्राफ्टिंग वगैरह कर सकते हो, ठीक है। Thank you for watching this video. Like and subscribe my channel. Thank you, take care, bye bye.